नमस्कार, आप Live Cities देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं वसीम खान। रुपौली उपचुनाव को लेकर सियासत गर्म थी, हमने तस्वीरें बाखूबी आपको दिखाई है, मगर आज हम बात करेंगे आंकड़ों पर। मुख्यमंत्री Nitish Kumar की भी जनसभा रुपौली में हुई थी। मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने रुपौली की जनता से साथ मांगा। उन्होंने कहा कि कलाधार प्रसाद मंडल जो कि JDU की तरफ से उम्मीदवार बनाए गए हैं, आप लोग उनका साथ दीजिए। साथ ही साथ Bima Bharti पर भी निशाना साधते हुए मुख्यमंत्री Nitish Kumar दिखाई दिए थे। उन्होंने कहा कि Bima Bharti को तो बोलना भी नहीं आता था। देखिए, मंत्रिमंडल में शामिल भी किया और जो उनके साथ या जो उनका साथ छोड़कर, जो उनके दल का साथ छोड़कर जाता है, उनके साथ तो गड़बड़ी होता है। ये तमाम बातें मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने की थी। वहीं तेजस्वी यादव की भी जनसभा हुई थी। तेजस्वी यादव ने निशाना साधा एनडीए सरकार पर, मुख्यमंत्री Nitish Kumar पर निशाना साधते हुए तेजस्वी यादव दिखाई दिए। महंगाई पर जमकर बातों को रखते हुए तेजस्वी यादव रुपौली में दिखाई दे रहे थे। देखिए, तेजस्वी यादव Bima Bharti के समर्थन में वोट अपील करने पहुंचे थे और उन्होंने क्या कुछ कहा था बाखूबी हमने आपको वो तमाम बातें तेजस्वी यादव की सुनाई है। मगर Pappu Yadav एक बड़ी भूमिका में थे और Pappu Yadav ने समर्थन किया था Bima Bharti को। वहीं शंकर सिंह निर्दलीय उम्मीदवार थे। लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास का दामन छोड़ा जब टिकट कटा और निर्दलीय पर्चा भरा और चुनावी मैदान में कूद गए। बीते दिनों 10 जुलाई 2024 मतदान का दिन और हमने कल भी आपको तस्वीरें दिखाई है किस तरीके से निर्दलीय उम्मीदवार शंकर सिंह और उनकी पत्नी मोर्चा खोल दिया था। मतदाताओं को पीटा जा रहा है, बड़ा आरोप लगाते हुए दिखाई दे रहे थे। मगर इन तमाम चीजों के बीच अब हम आंकड़ों पर बात करेंगे। देखिए, इकसठ हजार से अधिक युवा वोटर रुपौली में हैं और कहा जाता है कि तेजस्वी यादव को युवाओं का साथ बाखूबी खूब मिलता है, क्योंकि तेजस्वी यादव भी युवा हैं। देखिए, रुपौली में तेजस्वी यादव को साथ मिला युवाओं का। अब दूसरे तरफ अगर आंकड़ा देखें तो बेहद ही चौंकाने वाला है। एक लाख इक्यावन हजार नौ सौ पच्चीस महिलाओं का वोट है रुपौली में, जो कि मतदान करती हैं, अपने मत का प्रयोग करती हैं। और कहा जाता है कि महिलाओं का वोट, चुप्पा वोट मुख्यमंत्री Nitish Kumar को जाता है, क्योंकि मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने महिलाओं के लिए, महिलाओं को आगे बढ़ाने के लिए बहुत काम किया है। तो अब समीकरण को थोड़ा समझा जाए, आंकड़ों पर थोड़ा प्रकाश डालते हैं। तीन लाख अठारह हजार नौ सौ आठ वोट जो आंकड़े कहते हैं वोटर्स रुपौली में है। वहीं फीमेल जैसा कि हमने आपको बताया एक लाख इक्यावन हजार नौ सौ पच्चीस। वहीं अगर हम पुरुष वोटर की बात करें तो एक लाख इकसठ हजार सात सौ चार वोटर। थर्ड जेंडर की बात करें तो सोलह, eighty five year plus voter उन्नीस सौ छियासठ, सर्विस वोटर दो सौ बयालीस और दिव्यांग पीडब्ल्यूडी तीन हजार पचपन वोटर हैं। अब दे थोड़ा जेंडर रेशियो पर प्रकाश डालिए। एक हजार मेल में नौ सौ पच्चीस फीमेल, यानी कि एक हजार अगर मेल वोटर हैं तो वहीं नौ सौ चालीस फीमेल मतदाता वोट करती है, यानी कि बढ़ चढ़ कर हिस्सा महिलाएं वोटिंग में रुपौली में लेती हैं। और ईपी रेशियो 0.58% है। तो आंकड़े बहुत कुछ बयां करते हैं। अब देखिए, अब थोड़ा समीकरण को समझिए। बिहार की सियासत और राजनीति के रंग भी भिन्न हैं। रुपौली उपचुनाव को लेकर सियासत गर्म थी और तेजस्वी यादव जिस तरीके से रुपौली पहुंचे थे, जमकर निशाना साधा मुख्यमंत्री Nitish Kumar के साथ साथ एनडीए पर, मगर दो बातें तेजस्वी यादव ने बहुत खास कही और आखिरी वक्त पर रुपौली में तस्वीरें बदल गई। देखिए, अगर हम बात करें तो पांच तारीख, पांच जुलाई के पहले की अगर हम बात करें तो चर्चाओं का विषय गर्म था कि शंकर सिंह रेस में आगे चल रहे हैं, निर्दलीय उम्मीदवार हैं और इस बार रुपौली की जनता शंकर सिंह का साथ देगी। फिर समीकरण बदला, फिर एक हवा चली और फिर हवा चली कि Bima Bharti को Pappu Yadav ने समर्थन कर दिया है और अब तो Bima Bharti रेस में सबसे आगे चल रही हैं। वहीं फिर एक बार हवा और फिजा बदली रुपौली की मुख्यमंत्री Nitish Kumar के पहुंचते ही, और फिर कहा जाने लगा कि एक बार फिर रुपौली की जनता मुख्यमंत्री Nitish Kumar के साथ खड़ी हो गई है। देखिए, तेजस्वी यादव पहुंचे, फिजा फिर बदली। देखिए, उतार चढ़ाव होता रहा, समीकरण बदलते रहे, कभी JDU के पक्ष में, कभी राजद के पक्ष में, तो कभी निर्दलीय उम्मीदवार शंकर सिंह को ऐसा लग रहा था कि आशीर्वाद रुपौली की जनता दे रही है। मगर आखिरी वक्त में कैसे समीकरण बदला, देखिए सबसे अहम बात जो हम बताने जा रहे हैं, इकसठ हजार से अधिक युवा मतदाता हैं रुपौली में। और हमने वीडियो के शुरुआती क्रम में ही कहा कि कहा जाता है, माना जाता है कि युवा वोटर तेजस्वी यादव के साथ खड़े होते हैं। युवा तेजस्वी यादव के कदम से कदम मिलाकर चलते हैं, क्योंकि तेजस्वी यादव भी युवा हैं और युवाओं की बात करते हैं, रोजगार की बात करते हैं। हालांकि अब तो बिहार की सियासत में सरकार जिसकी भी हो, रोजगार और चुनावी मैदान में तो बिना रोजगार के बात बन ही नहीं सकती है। वहीं अब आंकड़े जिस तरीके से हमने आपको बताए हैं, तो क्या रुपौली में एक बार फिर से JDU का झंडा बुलंद होगा? क्योंकि महिलाओं का वोट अगर आप देखें तो एक लाख इक्यावन हजार नौ सौ पच्चीस यानी डेढ़ लाख से अधिक वोट है। तो ये वोट अगर मुख्यमंत्री Nitish Kumar की पार्टी को शिफ्ट होता है, उनके उम्मीदवार की तरफ झुकाव करता है, या क्योंकि कल मतदान हो चुका है, अगर महिलाओं ने साथ दे दिया तो फिर एक बार फिर से JDU के उम्मीदवार चुनावी मैदान में आगे निकल जाएंगे। तेरह तारीख को हालांकि नतीजे आने हैं, तेरह जुलाई 2024 को नतीजे आने हैं, परिणाम आना है। मगर देखिए अब आंकड़ों पर हम जिस तरीके से बात कर रहे हैं और बाखूबी आप भी समीकरण समझते हैं कि कहा जाता है कि महिलाओं का चुप्पा वोट मुख्यमंत्री Nitish Kumar को जाता है। कारण है शराबबंदी। मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने महिलाओं के लिए काफ़ी योजनाएं चलाई हैं बिहार सरकार में, तो कहीं ना कहीं जो महिला वोटर हैं वो मुख्यमंत्री Nitish Kumar का साथ देती है। मगर तेजस्वी यादव ने भी जनसभा में निशाना साधा और महंगाई को लेकर के खूब गरजे थे। उन्होंने कहा आलू प्याज सब्जियों का दाम देख लीजिए, समझ लीजिए, देखिए किस तरीके से एनडीए की सरकार विफल है, केंद्र सरकार विफल है, मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने घुटना टेक दिया है। और कई बातें तेजस्वी यादव ने कहा और उन्होंने कहा कि लोग त्राहिमाम त्राहिमाम हैं, रोजगार की बातें तो तेजस्वी यादव ने ही की थी, अब तो केवल दिखावा है। बहुत चीज़ें निशाना साधते हुए तेजस्वी यादव ने की। मगर मुख्यमंत्री Nitish Kumar के अगर भाषण को देखें तो समीकरण बेशक बदल रहा है और हवाएं फिजाएं बेशक बदलती हुई दिखाई दे रही है। देखिए अब जो लड़ाई त्रिकोणीय है रुपौली में और तेरह तारीख को नतीजे आएंगे, मगर आंकड़ों को देखा जाए और समझा जाए तो फर्स्ट सेकंड थर्ड कौन होगा वो तो वक्त बताएगा, मगर इतना स्पष्ट है कि लड़ाई आमने सामने की होगी और आमने सामने जहां एक तरफ चाचा Nitish Kumar तो दूसरे तरफ भतीजा तेजस्वी यादव होंगे। निर्दलीय उम्मीदवार शंकर सिंह ने भी कमर कस लिया है। मोर्चा अब तक शंकर सिंह संभाले हैं और शंकर सिंह लगातार लोगों के बीच थे और कल भी आपने तस्वीरें देखी, एडमिनिस्ट्रेशन पर सवाल खड़े कर रहे थे और कई सवाल राज्य सरकार पर भी खड़े कर डाले थे। खैर इस वीडियो में इतना ही। अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तुरंत सब्सक्राइब कर ले। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।